हेलो namaskar दोस्तों, और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का ट्रेंडिंग विद SATISH चैनल में एक बार फिर से। और आज हम एक नई audioclip आप सभी लोगों के लिए ले-, आप सभी लोगों के लिए लेकर आए हैं। और इस audioclip में आपको पेज पर ही मिला होगा कि हर 11वें महीने आप कैसे अपना शरीर बदलते हैं अकॉर्डिंग टू द साइंटिस्ट। तो ये, ये चीज़, ये पॉइंट मैंने, अ, powerofyoursubconsciousmind से लिया है और ये वाकई में सत्य है और सही है, कैसे ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इस पॉइंट को आज हम, अ, पढ़ेंगे और थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे, समझेंगे। तो आप सभी लोग समझने का प्रयास ज़रूर करिएगा और अगर ध्यान से सुनेंगे तभी आप इस चीज़ को समझ पाएंगे। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। सही तरीके और वैज्ञानिक ढंग से सोचने के लिए हमें सच का पता होना चाहिए। सच को जानने के लिए अनंत बुद्धिमत्ता और आपके अवचेतन मस्तिष्क की शक्ति के बीच में सामंजस्यता होनी चाहिए। ये बात तो सत्य है कि सच को अगर जानना है तो आपके पास पहली चीज़ तो बुद्धि होनी चाहिए, दूसरे पास आपके पास अवचेतन मस्तिष्क की शक्ति के बीच में, मतलब आपके माइंड, जो माइंड है आपके और आपकी बुद्धि है, उनके बीच प्रॉपर स-, सही तरीके का गाइडेंस होना चाहिए, सही तरीके का रास्ता क्लियर होना चाहिए, तभी ये त-, शक्ति के बीच में समझता होनी आवश्यक है, तभी आप सही तरीके से उन सारी चीज़ों को सोच सकते हैं, आप जो भी चीज़ करते हैं। तो जो इसे जीवन की ओर ले जाती है, हर एक विचार अथवा कार्य जिसमें सामंजस्यता नहीं है, चाहे वह अज्ञानता अथवा डिजाइन के कारण हो, उसका परिणाम कलह, मतलब उसका परिणाम दुख और सभी प्रकार की कमी से होगा। मतलब और सारी कमियां आपको लाइफ में देखते हुए मिलेंगी और उसका परिणाम दुख होगा। तो आगे हम बढ़ते हैं। वैज्ञानिक हमें बताते हैं कि आप हर 11वें महीने में एक नया शरीर बनाते हैं, इसलिए आप शारीरिक दृष्टिकोण से केवल 11 महीने के हैं। यदि आप अपने शरीर में डर, क्रोध, ईर्ष्या और बुरे इरादे वाले विचारों से अपना शरीर बनाते हैं, मतलब अगर अपना शरीर आप डर से, डर से उस, उसमें डर पन पा रहे हैं, आप ज़्यादा क्रोधित हो रहे हैं, ईर्ष्या कर रहे हैं लोगों से, बुरे इरादे आपके अंदर हैं, या फिर ख़राब ख़राब निगेटिव थिंकिंग से, बैड विचार से आपके अंदर, तो अगर ये बनाए रखते हैं तो आप इन कमियों वाला शरीर बनाएंगे। तो जाहिर सी बात है आपका शरीर भी इसी तरीके से आपका शरीर बनेगा और आप प्रॉपर इसी तरीके से ही तैयार होंगे। और इसके लिए आप किसी और को दोष नहीं दे सकते क्योंकि दोषी आप हैं। क्योंकि सही बात है, क्योंकि आप दोष किसी और को नहीं दे सकते, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपने सोची हैं, आपने अपने उन ग्यारह, ग्यारह महीने के दिनों में सारी चीज़ें की हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके, अ, पूरे बॉडी में सारे एक चीज़ें घुल चुकी हैं, तो आप ही इन सारी चीज़ों को करते हैं, इसलिए दोषी भी आप ही हैं। तो क्योंकि दोषी आप हैं और आप अपने विचारों का कुल योग हैं, आप नकारात्मक विचारों और कल्पना को भाव ना दें, उन पर ध्यान ना दें। अंधेरे से छुटकारा पाने के लिए रोशनी चाहिए। कितनी अच्छी लाइन लिखी है कि आप नकारात्मक विचारों कल्पना को भाव ना दें, कि आप जितना ही उनको भाव देंगे, जितना ही आप उनको बार-बार सोचेंगे, वो सारी चीज़ें आपके लाइफ में उसी तरीके से बार-बार होती रहेंगी। तो हमको उनको नहीं सोचना है, सकारात्मक दृष्टिकोण में जाना है, उन सारी चीज़ों को छोड़ना है। तो अब नकारा-, आप नकारात्मक विचारों और कल्पना को भाव ना दें, उन पर ध्यान ना दें। अंधेरे से छुटकारा पाने के लिए रोशनी चाहिए, ये बात सत्य है। अगर अंधेरे से छुटकारा पाना तो रोशनी चाहिए, उसी प्रकार से अगर समस्या से छुटकारा पाना है तो सोल्यूशन पे काम करना पड़ेगा। तो ठंड से बचने का रास्ता गर्मी है, और जिस प्रकार ठंड से बचने का रास्ता गर्मी है, इसी प्रकार से नकारात्मक विचारों से छुटकारा पाने के लिए उसे सकारात्मक भाव में बदलें। तो अगर आप नकारात्मक विचारों से छुटकारा पाना चाहते हैं, you want to get rid of from negative thinking, then you you can think about positive thoughts. मतलब आप अच्छे विचारों को सोच सकते हैं, अच्छे विचारों को अपने जीवन में ला सकते हैं और अच्छाई को स्वीकार करें, बुराई स्वयं ही गायब हो जाएगी। तो जैसे जैसे आप अच्छाई को स्वीकार करेंगे, बुराई स्वयं ही गायब हो जाएगी। क्योंकि इस इस टॉपिक का मैंने जो नाम रखा है, हर 11वें महीने में आप कैसे अपना शरीर बदलते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो डर, क्रोध, ईर्ष्या, बुरे इरादे, बैड निगेटिव थिंकिंग्स है, इन सारी चीज़ों को आप एक टाइम के लिए अपने शरीर में रखते हैं, उसके बाद ये हमेशा के लिए आपके लिए हो जाती है। तो आपको इसको लंबे टाइम तक नहीं रखना है। ऐसा अगर आपके अंदर डर है, क्रोध है, ईर्ष्या, बुरे इरादे हैं या फिर सकारात्मक चीज़ें हैं, तो इनको हमें नकारात्मक चीज़ें सॉरी, तो आप इनको धीरे धीरे इनको सारे दृष्टिकोण को बदलना है। जिस प्रकार से अभी बताया, अंधेरे से छुटकारा पाने के लिए रोशनी चाहिए और ठंड से बचने का रास्ता गर्मी है, तो उसी प्रकार आप इन सारी चीज़ों से बचने के लिए सकारात्मक भाव में अपने आप को बदलें। तो thank you so much for watching my audio clip. और आप सभी लोगों को कुछ ना कुछ इन सारी चीज़ों से समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पर बने रहें और ऐसे सारे कंटेंट पाने के लिए thank you so much for for listening my audio clip and thank you so much very much.